दोस्तो आज हम ट्रिक से याद करेंगे अंतरराष्टी संगठन और उनके अध्यक्स 2024 बिल्कुल इजी ट्रिक होगी और यह आपको चुटकियों में आद हो जाएंगे आपको बिल्कुल भी रटने की जरूरत नहीं है एक बार वीडियो को कम्प्लीट देख लेंगे तो यह आपको चुटकियों में आद हो जाएंगे तो वाई स्वागत आप सभी का जी के महात्मा जी में चलिए शुरू करते हैं फटाफार पहले क्योंशन नाटो के महासचिव कौन बन गए हैं अगर आपने चुना ऑप्सन भी मार्क रूट तो बिल्कुल सही जवाब चुना है नाटो के महासचिव हैं मार्क रूट देखिए वही मार्क रूट है जो निदरलेंड के परधान मंत्री रहे हैं अब नाटो नोटो को लाने के लिए पहले क्या करना है मार्क कर लो रूट को पहले रूट को मार्क कर लो फिर नोटो को ले कर आओ रूपियों को ले कर आओ नोटो के भरे हुए ट्रकों को लाने के लिए मार्क कर लो रूट को अगर रूट इदर उदर हो गया ना तो समझ अगर आप चैनल पर नहीं है तो सस्क्राइब कर लीजिएगा बाद में आप डोड़ते रह जाओगे नाटो की स्थापना हुई थी चार अप्रेल 1949 में इसका मुख्याले है बुर्सेल्स बेल्जियम में नेक्स्ट अंतरराष्टिय नयायले याने की आई सी जे के अध्यक्स कुन है अब संडी नवाफ सलाम कुन है नवाफ सलाम अब बात और ये अंतरराष्टिय नयायले की तो भाई जितने बड़े बड़े नवाफ याने की नवाव है नवाफ जादे है न वो भी अंतरराष्ट स्थापना होई थी 1945 में मुख्याले दा हैं नीदर लेंड में नेक्स्ट संयुक्त राष्ट के महा सचीव कौन है बिल्कुल लीजिया भाई अगर आपने चुना अप्सन ए एंटोनियो गुटेरस तो बिल्कुल सही जब आप चुना हैं बात और ये संयुक्त राष्ट की तो भाई संयुक्त राष्ट के अंदर भौध पावर हैं भौध स सेउक्तराष्ट के अंदर बहुत सक्तिया हैं एंटोनियो जो भी एंटी चलता है गुटेरस गुटबाजी करता है सेउक्तराष्ट के किलाप है उसे अकल ठिकाने आ जाती है सेउक्तराष्ट के स्थापनावी थी 24 अक्टूबर 1945 में इसका मुख्याले है भाई नियू यॉर्क में नेक्स्ट यूरोपियन संग के अध्यक्स कौन है इन्पोटेंट है पीछे हमने बात की थी समुक्तराष्ट के अध्यक से अन्टोनियो कोश्टा अब यूरोपियन देसों के साथ यूरोप के साथ जो एंटी होगा जो उससे पंगा लेगा उसे बहुत कष्ट जेलने पुढेंगे बहुत कोष्ट लिपुढेगा भाई बस इतना याद रखना है यूरोप के साथ जो पंगे लेगा यूरोप के जो एंटोनियो एंटी चलेगा उसे कष्ट जेलने पड़ेंगे बहुत कोष्टली पड़ेगा उसको बहुत मुक्षार होगा एंटोनियो कोष्टा यूरोपियन संग के अध्यक्स और यूरोपियन संकिस्था आपना होई थी 1993 में मुख्याले है बर्सेल्स बेलजियम में नेक्स्ट अफरीकी यूनियन के वर्तमान अध्यक्स कोन है option C मुसा फकी कोन है मुसा फकी अफरीक का हो गया अब फिरीका खाने के लिए घर पर आ गए है कोन मुसा और मुसा मुसा जी और मुसा दोनों ही घर पर आ जाते हैं अफरीका अब फिरीका खाने के लिए फकी फिरीका कौन-कौन खाने के लिए घर आता है मुसा और मुसा दोनों अफरीका अब फिरीका खाने के लिए आगे भाई सेवापा नहीं करने पड़ेगे मुसे की और मुसे की दोनों की अब फिरीका खाने आगे अफरीका यूनियन इसका गठन हुआ 9 जुलाई 2002 को मुख्याले है अदीस अबाबा एथोपिया में है ये अफरीकी यूनियन 25 अफरीकी देशों का समू है अफरीकी यूनियन जी ट्वंटी का सदश्य देश बना 2023 में जी ट्वंटी 2023 का सम्मिलंग किस देश में किया गए ये अगर आपको पता है तो भाई कॉमेट्स बोक्स में लिग दीजिएगा सार्क यानिकी साउथ एशियन एसोशियेशन रिजिनल कॉर्पोरिशन के महा निदेशक कोन है अफसन सी महमद गुलाम सर्वर सार्क के महा निदेशक है महमद गुलाम सर्वर ट्रिक से याद करेंगे शौक का हो गया शौक लगना और महमद का हो गया महबत है जब किसी और की गुलाम हो जाती है सर को छोड़ देती है अपने वर को छोड़ देती है तो शौक तो लगेगा न भाई आपकी महबत है और वो किसी और की गुलाम हो गई तो आपको शौक देगा ना महपमद गुलाम सर्वर भूल मद्जी ओ भाई स्थापना 1985 में मुख्याले हैं काट मंडू next new development bank ndb के अध्यक्स कौन है option B डिल मा रूसेफ कौन है डिल मा रूसेफ ये new development bank के अध्यक्स है डिल मा दिल के रूसेफ रहो सेफ भाई आप दिल के रहो सेफ है अपने आप new development होता जाएगा आपके परिवार का development होता जाएगा बसरते की डिल मा दिल के रूसेफ रहो सेफ भाई दिल के सेफ रहो फिर तो development है स्थापना 2014 में मुख्या ले संगाई में भाई new development कब होगा जब आप दिल्मा दिल के रूँ सेफ रहेंगे साफ साफ दिल के रहेंगे न तो development आपके पीछे पीछे दोड़ेगा success next अंतर राष्टि ये समुंदरी संगठन के अध्यक्स कौन है आपसंसी की टैंक लिम कौन है की टैंक लिम बात और ये समुंदर की और भाई समुंदर में पानी बहुत है आप पे कितने भी टैंक भरलो कोई लिमिट नहीं है की टैंक कितने भी टैंक भरलो लिम लिमिट नहीं है बाई क्यों बहुत है बाई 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 इतना बड़ा समुंदर है पानी ही पानी है की टैंक कितने भी पानी के टैंक भरलो नो लिम लिमिट और देखे इसकी स्थापला हु Option C, जुरब, पोली का सीवीली अब देखीए, यहां बात और यह विस्व परियटन की अगर आपने विस्व परियटन पर निकलना है न तो भाई बहुत सी जुरब, जुराब ले लिजीए, सौक्स ले लिजीए जुरब बहुत सी जुराब ले लीजिए और बूट को अच्छे से पोली का पोलिस कर लीजिए सभी के लिए है बाई आप विशु परेटन पर जा रहे है ना तो बहुत सी जुराब ले लीजिए सोक्स ले लीजिए पोली का पोली याने की बूट को पोलिस कर लीजिए सभी क सभी के सभी स्थापना होई थी 1975 में इसका मुख्याले मैड्रिड स्पेन में है जस्तों वीडियो लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा दिल में कोई बात हो कमेंट्स बोक्स में लिख दीजिएगो आपका कोई भी टोपिक जिस पर आपको ट्रिक वीडियो चाहि लोग है शिंडी मेकेन अब विश्व में खाद्यकारेकरम क्या है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम क्या है कैसे काम कर रहा है कैसे चल रहा है यह बात कौन बंदा बता सकता है शिंडी याने की मंडी शिंडी मंडी मेकेन में काम करने वाला बंदा बता सकता है आज टमाटर क्य क्या भाव आलू क्या भाव है और उसके बेश पार विशु खाद्य कारे करम कैसे होगा आज पनीर बनेगा या दाल बनेगी ये कौन बता सकता है सिंडी याने की मंडी मेकेन में काम करने वाला बंदा और कोई नहीं बता सकता है इसकी स्थापना 1961 में हुई इसका मुख्याले रोम इटली में है नेक्स्ट अंतरराष्टिय उर्जा एजेंसी के महानिदेशक कौन है अपसन भी फतिही बिरॉल अब बात ओर ये अंतरराष्टिय उर्जा एजेंसी की भाई जिसके पास है उर्जा है वो तो फतिही फते हासिल कर लेता है बिरॉल बगर किसी रोल के बगर किसी रोले रप्पे के क्यों कि उसके पास अंतरराष्टी लेवल पर उर्जा है सकती है ताकत है उर्जा जिसके पास होगी फती फते हासिल कर लेगा बिरॉल बगर किसी दूसरे बंदे के रोल के बगर किसी रोले रप्पे के इसकी स्थापना होई थी 1974 में मुख्याले पैरिस फ्रांस नेक्स्ट अंतरराष्टी परमानु उर्जा स्मिती के महानी देशक कोन है पीछे हमने बात की थी अंतरराष्टी उर्जा एजेंसी की यहां बात और यह अंतरराष्टी परमानु उर्जा की इसके महानी देशक है option D राफेल ग्रोशी ग्रोशी याने की ग्रोव नहीं करेगा कौन देश जिस पर परमानु उर्चा का उप्योग होगा परमानु हमले का उप्योग किया गया होगा वो देश वो जमीन कभी भी ग्रो नहीं कर सकती वहाँ ग्रास घास नहीं उग सकती इसके स्थापना होई थी उन्नीस तो स्थावन में मुख्याले विये नाम है नेक्स्ट रेड क्रोस के अध्यक्स कुन है अब संडी मिरजाना स्पोल जारिक अब बातों ये रेड क्रोस की कि ये रेड क्रोस लगा दिया है जो भी इससे आगे जाएगा रेड क्रोस को क्रोस करेगा उसको मिरजाना यानि की हरजाना स्पोल जारिक जारी किया जाएगा मिरजाना हरजाना जारी के जारी किया जाएगा किसको जो भी रेड क्रोस को क्रोस करेगा रेड क्रोस की स्थापना 1863 मुख्याले जनेवा आएलो इंटर्नेशनल लेबर और्गनाइजेशन के नए महानी देशक कौन बने हैं सही जवाब होगा उप्सान डी गिल्बर्ट होंग बो देखें अंतर्राष्टी शरम संगतन के महानी देशक बने हैं गिल्बर्ट होंगबो अब बात और ये स्रम की महनत की कई बोल देते ना यार वो तो बिल्कुल भी स्रम नहीं करता बिल्कुल भी महनत नहीं करता गिल्बर्ट गिर्गिट गिल्बर्ट गिर्गिट की तरह होंगबो है वो होंगबो है वो कई बोल देते ना कि यार उसको नहीं करेगा मेहनत नहीं करेगा स्थापना उईती 1919 में मुठे जनेवा में मुठेले भी पूछा जा सकता है स्थापना वर्स भी और वर्तमान अध्यक्स यह वेरी इन्पोटेंट नेक्स्ट यूनिसेफ यूनाइटीड नेशन चिल्डरन्स फंड के परमुख कौन है अप्सन एक कैथरीन रसेल देखे यूनिसेफ की अध्यक्स बन गई है कैथरीन रसेल अब यूनिसेफ का हो गया यह नहीं है सेफ यूनिसेफ यह नहीं है सेफ क्या कैथरीन का हो गया कैरोसीन रसेल सेल करना कैथरीन का हो गया कैरोसीन और रसेल का हो गया सेल करना यूनिसेफ ये नहीं है सेफ भाई आप इलीगल तरीके से कैरोसीन को सेल करेंगे यूनिसेफ ये नहीं है सेफ भाई यूनिसेफ ये सेफ नहीं है कैथरीन कैरोसीन रसेल सेल करना कैरोसीन सेल करना ये सेफ नहीं है यूनिसेफ युनिसेव की स्थापना होई उनिस सो चालिस में मुख्याले है नियू यॉर्क है नेक्स्ट विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महानी देशक कोन बनी है वेरी इंपोर्टेंट फाइंड भाई ओप्सन बी नागोजी ओकोजो एवियला देखे विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महानी देशक बन गई है नागोजी ओकोजी ओकोजी ओकेजी नाजी रहने दो जी छोड़ दो जी ओकेजी नहीं कर सकते जो कानून है जो नियम काईदे कानून है पालन करना पड़ेगा विश्व व्यापार के समया पे नागो जी नाजी ओको जी ओजी सुलो जी थोड़ा कम कर दो जी ऐसा नहीं चलेगा तो विश्वया पर संगठन की महिलानी देशक हो गई नागोजी ओकोजी एवियला इबूल मजी हो भाई स्थापना होई थी उननीस सो पिचानमे में मुख्याले है जिनेवास नेक्स्ट ओपैक पैट्रोलियम निरिया तक देशों के संगठन के नए महासचिव कौन बने है आपसन ए है थम अलगेस है थम का हो गया है दम है थम है दम तो भाई आके मुझसे लड़ ना तो ओपैक ओपैक कर ले अपने बोरी बिस्तर और यहां से दोड़ जा है थम है थम अल है थम याने की है दमना तो मुझसे आके लड़ मुकाबला कर ना तो ओपैक आपक के स्थापना होई 1960 में मुक्याले है विएना आश्ट्रिया में और भाई देखें अगर आपको हमारी ट्रिक समझ आ रही है तो आप हमें बता जरू दीजिए बताएंगे कैसे comments box में yes लिख दीजिए अगर समझ आ रही है नहीं समझ आ रही तो no लिख दीजिए कोई सुझाओ हो तो वो भी आप लिख दीजिएगा next संगाई सयोग संगठन SEO के ने महा सचीव कौन बने है option A जांग मिंग अब बात हो रही है संगाई सयोग संगठन के और इसके ने महा से चीवने है जांग मिंग संगाई का हो गया सगाई संगाई सगाई बंद चेताव नहीं दे रहा कि भाई अगर मेरी सगाई में किसी ने जांग मिंग की न जार जंक डड़ाए जांग मिंग की चिंग मिंग की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा बड़ी मुश्किल से सगाई हो रही है संगाई हो रही है बीच में अगर किसी ने जांग मिंग की चिंग मिंग की जार जंक डड़ाए न तो भाई टांग तोड़ द योग संगठन की स्थापना होई 2001 में मुख्या ले हैं वीजिंग में नेक्स्ट अंतरराश्टिय शोर संगठन आई एसे इंटरनेशनल सॉलर अलाइंस के महानी देशक कौन है अप्सन ए अजय माथूर देखिए वरतमान में नतरराश्टिय शोर संगठन के महानी देशक है अजय माथूर बात और ये शोर उर्जा की शोर संगठन की जो कि भाई बिलकुल फिरी है सूरिय से मिलता है एक बार सोलर सिस्टम लगवा हो उसके बाद फिरी ये अजय अजर अ हो गया लाइट आए जंजट कतम सोलर सिस्टम लग गया और ये अजयर अमर है अजय है चलता ही रहेगा 30 साल तक की गारंटी वारंटी है और सब कुछ मधूर में लगता है बिजली का बिलकम हो गया और क्या चाहिए मिरवाई स्थापना होई थी 30 नवंबर 2015 में पैरिस में वो क्याले है गुरूग राम हर्याना में नेक्स्ट अंतरराष्टिय मुद्रा कोस की अध्यक्स कोन है इंट्रनेशनल मोनिटरी फंड अब बात और ये अंतरराष्टिय मुद्रा कोस की के भाई जिसके पास अंतरराष्टिय मुद्रा होगी मुद्रा कोस होगा वो तो क्रिष्टि लेना क्रिष्टल हीरा खरीद सकता है क्रिष्टि लेना वो तो हीरा खरीद सकता है क्रिष्टल खरीद सकता है क्यों क्योंकि उ अंतराष्टिय मुद्रा कोस है उसके पास वो जितने मर्जी क्रिष्टल खरीद सकता है क्रिष्टी लीना जार्जी एवं अंतराष्टिय मुद्रा कोस की स्थापना हुई ती 1945 में मुख्यालिया है वॉसिंग्टन डीसी में नेक्स्ट विश्व स्वास्त संगठन डवलु एचो के महानी देशक कोन है मिर भाई अगर आपने चुना आप्सण ए टेड्रो एड्रे नॉम घेबरेयस तो बिल्कुल सही जवाब चुना है अब यहां बात हो रहे हैं घेबरेयस घबराने की टेड्रो ड्रे ड्रे और यहां संगठन डवलु एचो बाई कोवीड के टाइम में डवलु एचो कि ऐसे गाइड्रो आती थी के टेड्रो सब ड्रे हुए थे गेबरेयस सब घबराय हुए से ते और आज भी यही हाल है तो विश्व स्वास्त संगठन की चेता आउनी से गाइड्रो ड्रे हुए से हैं एजूकेशन साइंटिफिक एंड कल्चर और्गनाइजेशन के महानिदेशक कुन है अप्सन B आंद्रे अजोले युनेस्को के महानी देशक है आंद्रे अजोले अब युनेस्को से वोई सारी है नैसले युनेस्को नैसले की कोफी पीनी है वाई तो बंदा कह रहा है आंद्रे अजोले आजाओ अंदर आजाओ वाई नैसले की कोफी पिलाता हूँ युनेस्को नेस्को की नेसले की कोफी पिलाता हूँ सर्थ क्या है आंदरे अंदर अजोले आजाओ अंदर आजाओ बैट के अराम से पीते हैं युनेस्को की स्थापना 16 नुवंबर 1945 में हुई मुख्याले है पैरिस अगर आपने चुना option D थामस बाच तो बिल्कुल सही जवाब चुना है भाई इन्पोटेंट केशन है ट्रिक से याद करेंगे बात और यह अंतर राष्टी ओलंपिक स्मिति की के भाई अगर आपको अंतर राष्टी ओलंपिक में मेडल लाना है ना तो आपको थामस थरमस से बाच बचना होगा थामस में क्या होती है चाय होती है कोफी होती है हम पीते हैं और हमारी परफोर्मेंस में इफेक्ट पड़ता है तो अंतर राष्टी ओलंपिक में अगर आपको मेडल लाना है तो आप थामस थरमस से बाच बचो जूस पिवो दूद पिवो दई पिवो लसी पिवो आयोसी क स्थापना होई 1894 में मुख्या लह लोसने स्वीड जरलेंड में नेक्स्ट खाद्य एवम किरसी Sंगठन के महानिर देशक कुन है option B. Q. दोंग यूँँँट देखेए खाद्य एवम किरसी Sंगठन के महानिर देशक है Q. डोंग यूँँँँट अब क्यों का हो गया क्यूं डोंग कर रही है किर्शी के साथ किसानों के साथ किर्शकों के साथ खद्य के साथ क्यूं डोंग कर रही है सरकार कौन कहते हैं विपक्सिपारिटी कहती है बाई स्थापना हुई 16 अक्टूबर 1945 में मुख्याले है रोम में एशिया विकास बैंक ADV के अध्यक्स कुन है? Option B. मातसुगू असकावा एशिया विकास बैंक के अध्यक्स है मातसुगू असकावा एशिया विकास बैंक के स्थापना हुई 1966 में मुख्याले है मनीला फिलिप